नमस्कार, एक बार फिर से स्वागत है आपका। हम लोग आज बात करने वाले हैं कंप्लीट एड्रेस के बारे में, यानी कि आपके घर का कंप्लीट एड्रेस होता क्या है, इंटरनेट के घर का कंप्लीट एड्रेस क्या होता है। आपके अपने घर का एड्रेस तो आपको पता है, लेकिन इंटरनेट के घर का एड्रेस आपको नहीं पता है। तो हम लोग पूरी चर्चा करने वाले हैं यूनि URL पे। URL मतलब क्या होता है? Uniformresourcelocator. क्या होता है? Uniformresourcelocator. हम लोग टॉपिक वाइज पूरी चर्चा करेंगे, बस आप लोग इस वीडियो के आखिर तक देखते रहेगा। मैं ratnakar upadhyay, आप लोग देख रहे हैं unique online guru चैनल। चलिए कुछ अच्छा सीखते हैं। चलिए हम बात करने वाले हैं किसकी? URL की। URL का फुल फॉर्म क्या होता है? Uniformresourcelocator. मींस ये यूनिफॉर्म एक रिसोर्स होता है जो कि लोकेट करता है, यानी हमारे एड्रेस को ढूंढता है। इट इज ऑलवेज यूनिक। ये क्या होता है? ये हमेशा यूनिक होता है, मतलब सबका अलग-अलग होता है, किसी का भी सेम नहीं होता, सबका अलग-अलग। जैसे हमारा IP Address अलग-अलग होता है, वैसे ही हमारा URL भी सबका अलग-अलग होता है। ये हमेशा अलग-अलग वेब, अ, हमारे वेब पेज पे अलग-अलग URL अलग-अलग डोनेट करते हैं, अलग-अलग हमारे सामने दिखते हैं, जिसके बारे में हम लोग जानते हैं। अगर मैं बात करूं कंप्लीट, जैसे इसको, इसको हम लोग कहते हैं complete address of a site, complete address of a site is called URL. You know very well. ये एकदम आम चीजें हैं, अगर आप थोड़ा सा भी कंप्यूटर के बारे में जानते हैं तो URL का नाम सुना ही होगा। तो URL का ही कंप्लीट डिटेल्स मैं आपको देने का प्रयास कर रहा हूं। फॉर एग्जाम्पल की अगर मैं बात करूं, एग्जाम्पल की अगर मैं बात करूं तो क्या हो सकता है? डब्ल्यू, अ, सबसे पहले हमारे URL में क्या होता है? http। क्या होता है? http का नाम आपने सुना होगा क्योंकि ये हमारा प्रोटोकॉल होता है। फिर एक कॉलम होगा, फिर डबल बैक स्लैश होगा, फिर हम लोग लिखते हैं www.google.com, ये हम लोगों ने लिख दिया। फिर उसके बाद एक बैक स्लैश होता है, क्या होता है? एक हमारा बैक स्लैश होता है। फिर मान लीजिए हम गूगल डॉट कॉम पे जाने के बाद वेदर सर्च करना है अपने वातावरण के बारे में, तो हम लोग सर्च करेंगे वेदर। फिर वेदर के बाद हमारा एक बैक स्लैश लगता है। फिर हम लोगों को मान लीजिए यूपी का वेदर चेक करना है तो यूपी, फिर बैक स्लैश हम प्रयागराज का अगर हमें सर्च करना है तो प्रयागराज का सर्च करेंगे, फिर उसके बाद डॉट एच टी एम एल, ये हम अपना सर्च कर सकते हैं आसानी से। तो ये होता है हमारा कंप्लीट URL.
बात समझ रहे हैं हमारी बात? मींस ध्यान से अगर आप लोग समझेंगे तो ये पूरा समझ में आ जाएगा कि ये हमारा क्या होता है, कंप्लीट URL होता है। क्या होता है ये? ये कंप्लीट URL होता है। अब मैं पूरी डिटेल्स आप लोगों को बताऊंगा एक्चुअली में क्रिएट कैसे होता है, इसके बारे में हम लोग जानते कैसे हैं। एक्चुअल में ये हमारा तीन पार्ट में होता है। कितने पार्ट में होता है? तीन पार्ट में होता है। सबसे पहला पार्ट होता है हमारा http। यहां पे ये इसको हम लोग कहते हैं प्रोटोकॉल। क्या कहते हैं इसको हम लोग? इसको हम लोग कहते हैं प्रोटोकॉल। और प्रोटोकॉल को हम लोग क्या जानते हैं? Protocol is the set of rules. आप लोगों को अगर प्रोटोकॉल्स की वीडियो देखनी हो तो हमारे प्लेलिस्ट में जाइए, वहां पे प्रोटोकॉल की वीडियो आप लोगों को मिलेगी। फिर उसके बाद की बात करें तो ये हमारा होता है क्या? डोमेन नेम, जिसको डोमेन एंड होस्टिंग के नाम से हम लोग कहते हैं। क्या कहते हैं? डोमेन नेम कहते हैं, ठीक है। डोमेन नेम एंड होस्टिंग के नाम से हम लोग इसको कहते हैं। तो अब ये हमारा डोमेन नेम हुआ, क्योंकि हमें ये परचेस करना पड़ता है। ध्यान से हमारी बात आप लोग समझ लीजिए, ये हमें परचेस करना पड़ता है इंटरनेट से या किसी वेबसाइट से जाकर के, और इसको हम लोग पाथ कहते हैं। क्या कहते हैं? पाथ कहते हैं। इस तरीके से ये हमारा तीन पार्ट में बटा होता है। हमारा जो कंप्लीट URL होता है वो थ्री पार्ट में बटा होता है। ये हमारा पार्ट ऑफ वेब पेज होता है। ये क्या होता है? पार्ट ऑफ वेब पेज होता है, ठीक है। क्या होता है ये? पार्ट ऑफ वेब पेज होता है। तो इस तरीके से ये हमारा जो है पाथ होता है, ये PATH, ठीक है, पाथ ऑफ वेब पेज होता है, जो कि पूरी डिटेल्स हमारी ये Uniformresourcelocator की होती है। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई हो तो आप लोग एक बार हमें अपना सुझाव जरूर दें। अगर कोई आप लोगों के मन में सुझाव तो कमेंट जरूर करें, आपके कमेंट का रिप्लाई देंगे। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।